नमस्कार साथियों, आज हम राजस्थान के राज्यपाल विषय पर बातचीत करेंगे। राजस्थान के राज्यपाल अगर आपको थोड़ा सा स्मृति में हो तो ईस्ट इंडिया कंपनी और उससे पहले फ्रांसीसी कंपनी, जिनके द्वारा यह एक पद सृजित किया गया जिसे Governor के नाम से जाना जाता था। फ्रांसीसी डी अल्मेडा का यदि आपने नाम सुना हो तो वह भारत में, उस भारत में, राजतंत्रकालीन भारत में पहला Governor था। ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा 1600 ईस्वी में जब इस कंपनी की स्थापना की गई तो इसका जो नोमेनक्लेचर था, दो नाम थे इसके, एक औपचारिक नाम ऑफिशियल नेम और दूसरा निक नेम। इसका जो औपचारिक नाम था उसमें the governor and the company, तो Governor वर्ड का यूज किया गया था। आगे चलकर ब्रिटिश प्रांतों का एक Governor, ब्रिटिश भारत का गवर्नर जनरल और ब्रिटिश भारत का गवर्नर जनरल एंड वाइसराय के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तो राज्यपाल जिसे Governor कहा जाता है, राजस्थान में इस राज्यपाल की हिस्ट्री के बारे में हम बातचीत करने जा रहे हैं कि राजस्थान के अब तक कौन राज्यपाल रहे हैं, कार्यवाहक राज्यपाल कौन रहे हैं, पूर्ण राज्यपाल कौन रहे हैं और अतिरिक्त कार्यभार का निर्वहन करने वाले राज्यपाल कौन रहे हैं। तो साथियों, जैसा आपने मेरे पूर्व व्याख्यानों में देखा होगा कि इन व्याख्यानों में मैंने आपको बताया कि राज्यपाल पद के बारे में और राज्यपाल इस Governor के संविधान में क्या प्रावधान है उसके बारे में मैंने आपसे बातचीत की। तो भारतीय संविधान का एक आर्टिकल है और उस आर्टिकल का जिक्र मैंने पहले किया है और वह आर्टिकल 153 अनुच्छेद 153 में ये लिखा है कि प्रत्येक राज्य का एक Governor होगा। इसका मतलब है each and every state shall be a governor, प्रत्येक राज्य के लिए एक Governor होगा। सातवें संविधान संशोधन 1956 के द्वारा यह प्रावधान भी कर दिया गया कि एक Governor दो या दो से अधिक राज्यों के राज्यपाल के कर्तव्यों का निर्वहन कर सकता है। अर्थात Governor तो एक ही राज्य का होगा, परंतु उसे दूसरे राज्य के Governor के कार्यभार भी दिए जा सकते हैं। इस बात को आप जरूर ध्यान में रखोगे। तो भारतीय संविधान के भाग 6 में अनुच्छेद 153 में Governor के पद की बात कही गई है और ये Governor एक राज्य का एक राज्यपाल ही होगा, वह 2, 3, 5, 10 राज्यों का राज्यपाल नहीं हो सकता। वह एक राज्य का राज्यपाल होगा और अन्य राज्य के लिए वह राज्यपाल के कर्तव्यों का निर्वहन करने वाला पदाधिकारी होगा। ये आपको ध्यान रखना है। तो राजस्थान में राज्यपाल का जो पद है वह कब सर्जित हुआ और कब से शुरू हुआ, तीन तस्वीरें आपके सामने दिखाई दे रही हैं।
ये एक तस्वीर जो मैंने उन्नीस सौ उनचास के सामने इमेज है, वह पहले राज प्रमुख की इमेज है जो राजस्थान के राज्यपाल पद का सर्जन करने से पहले। दूसरी जो इमेज आपको दिखाई दे रही है वो सरदार Gurumukh nihal singh की है, जो राजस्थान के पहले राज्यपाल थे। और तीसरी तस्वीर जो आपको दिखाई दे रही है वो माननीय राज्यपाल कलराज मिश्र की है, जो वर्तमान में राजस्थान के राज्यपाल हैं। तो आइए राजस्थान के प्रमुख कौन-कौन व्यक्ति राज्यपाल रहे हैं और राज्यपाल रहते हुए कौन से महत्वपूर्ण घटनाएँ उनके कार्यकाल में संपन्न हुई हैं या उन्होंने इस पद को विवादास्पद पद बनाया है। साथियों, सबसे पहले आप ये तस्वीर देख रहे हैं जो मैंने राजस्थान विधानसभा की वेबसाइट से सारा डेटा लिया है और Governor हाउस से डेटा कलेक्ट किया है। तो दो मेरे सूचना के स्रोत हैं, डिजिटल जो सरकारी वेबसाइट है डिजिटल इंडिया में, वो राजस्थान भवन की वेबसाइट है और राजस्थान विधानसभा राजस्थान स्टेट असेंबली से है। तो उन्नीस सौ उनचास इस तारीख को याद रखोगे, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास की तारीख को जब वृहत राजस्थान की हम बातचीत करते हैं तो इस राजस्थान में राजस्थान या वृहत राजस्थान के राज प्रमुख के पद पर तत्कालीन जयपुर के महाराजा सवाई Mansingh महाराज को राज प्रमुख का दर्जा दिया गया। ये राज प्रमुख के पद पर 31 अक्टूबर 1956 तक रहे। इसका मतलब है कि राजस्थान के एकीकरण के समय जो वृहद राजस्थान में पदभार दिया गया राज प्रमुख का, वह सवाई Mansingh को दिया गया। और भारतीय संविधान जो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ, जो मैंने कई बार जिक्र किया गया है, भारतीय संविधान का एक आर्टिकल है जिसे अनुच्छेद तीन सौ चौरानवे के नाम से जाना जाता है और इस आर्टिकल में हमारे संविधान के आरंभ होने की तिथि का उल्लेख किया गया है। और आरंभ होने की तिथि क्या है? 26 जनवरी 1950। इसका मतलब भारतीय संविधान कब आरंभ हुआ? 26 जनवरी 1950 को आरंभ हुआ है, यह आपको ध्यान रखना है। तो इस तारीख को राजस्थान में क्या राज्यपाल था? नहीं, इस तारीख को राजस्थान में राज्यपाल नहीं था। इस तारीख को राजस्थान में राज प्रमुख थे और वो राज प्रमुख कौन थे? इस तारीख को राजस्थान के राज प्रमुख थे सवाई Mansingh. तो यह राज प्रमुख का पद राजस्थान में कब तक रहा? तो आपको ध्यान रखना 31 अक्टूबर 1956 तक राज्यपाल को राज प्रमुख के नाम से ही जाना जाता था। और इसके बाद एक महत्वपूर्ण संविधान संशोधन किया गया जिसे सातवां संविधान संशोधन कहा जाता है। कौन सा संविधान संशोधन? सातवां संविधान संशोधन, जो संशोधन अधिनियम 1956 में आया और वह 1 नवंबर 1956 को लागू हुआ। इस सातवें संविधान संशोधन अधिनियम 1956 के माध्यम से राज प्रमुख का जो पदनाम था वह बदल कर राज्यपाल कर दिया गया। अर्थात राजस्थान में जो राज प्रमुख का पद था, तो राज्यपाल से पहले राज्यपाल के पदनाम को किस नाम से जाना जाता था? तो राज प्रमुख के नाम से। और अब वह राजस्थान में 1 नवंबर 1956 से राज्यपाल के नाम से जाना जाने लगा है। तो राज प्रमुख का पद 31 अक्टूबर 1956 को था और राजस्थान का एकीकरण यह 1 नवंबर 1956 को पूरा हुआ। तो राजस्थान में राज्यपाल के पद पर नियुक्त होने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? सरदार श्री Gurumukh nihal singh राजस्थान के पहले राज्यपाल थे। तो साथ ही प्रश्न बार बार आता रहता है, राजस्थान के पहले राज्यपाल कौन थे? सरदार Gurumukh nihal singh राजस्थान के पहले राज्यपाल थे। इन्होंने राज्यपाल का पद ग्रहण कब किया, ये आपको ध्यान रखना है। इन्होंने राज्यपाल का पद 1 नवंबर 1956 को ग्रहण किया है। यद्यपि इनकी नियुक्ति का आदेश डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा 25 अक्टूबर 1956 को जारी कर दिया गया था। तो आरएएस प्री परीक्षा में जो प्रश्न पूछा गया था, राजस्थान के राज्यपाल सरदार Gurumukh nihal singh की नियुक्ति कब हुई, तो नियुक्ति के आदेश 25 अक्टूबर 1956 को और पद ग्रहण तो आपने संविधान के अनुच्छेद में पढ़ा होगा कि राज्यपाल का कार्यकाल नियुक्ति से नहीं माना जाता, पद ग्रहण की तिथि से 5 वर्ष माना जाता है। तो पद कब ग्रहण किया गया? 1 नवंबर 1956 को इन्होंने राजस्थान के पहले राज्यपाल के रूप में पद ग्रहण कर लिया। सवाई Mansingh के समेत राजस्थान के 3 मुख्यमंत्री बने, तो पहले 3 मुख्यमंत्रियों को शपथ दिलाने का कार्य राज्यपाल ने नहीं किया, नियुक्त करने का कार्य राज्यपाल ने नहीं किया, उन्हें नियुक्त करने का कार्य राज प्रमुख सवाई Mansingh के द्वारा किया गया। तो राज्यपाल Gurumukh nihal singh पहले राज्यपाल थे जिनके द्वारा मोहनलाल सुखाड़िया को मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। 1956 से उन्नीस सौ बासठ तक वे राजस्थान के राज्यपाल रहे और इसी दौरान सबसे महत्वपूर्ण जो घटनाक्रम हुआ वह घटनाक्रम था राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन और राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ को लागू करते हुए पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री के द्वारा राजस्थान के नागौर जिले के बगतरी गांव से पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन किया गया। राजस्थान पहला राज्य था जिसने बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशों को स्वीकार करते हुए पंचायती राज व्यवस्थाओं का श्री गणेश किया। तो इस समय मोहनलाल सुखाड़िया मुख्यमंत्री थे और राज्यपाल Gurumukh nihal singh थे।
नंबर तीन पर जिन्हें दूसरा राज्यपाल कहा जाता है राजस्थान का या दूसरे क्रम पर, तो राजस्थान के दूसरे राज्यपाल डॉक्टर संपूर्णानंद थे और डॉक्टर संपूर्णानंद के समय राजस्थान में पहली बार राष्ट्रपति शासन भी लागू हुआ। इनका कार्यकाल 16 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ से 15 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ तक रहा और उन्नीस सौ सड़सठ में ही राजस्थान में पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया। राजस्थान के चौथे नंबर पर जो राज्यपाल थे वो सरदार हुकुम सिंह थे, वैसे तीसरे नंबर पर और राज्यपाल के रूप में राज प्रमुख के रूप में चौथे नंबर पर और राज्यपाल के रूप में तीसरे नंबर पर। तो सरदार हुकुम सिंह राजस्थान के तीसरे राज्यपाल बने और इनका कार्यकाल था 16 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ से 19 नवंबर 1970। ये दो बार राजस्थान के राज्यपाल रहे। दूसरी बार ये राजस्थान के राज्यपाल 24 दिसंबर 1970 से 30 जून उन्नीस सौ बहत्तर तक रहे। तो ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने दो बार राजस्थान के राज्यपाल के पद पर कार्य किया। और इसी समय भारत और पाकिस्तान का युद्ध भी हुआ। तो ये प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है कि भारत पाक युद्ध के समय राजस्थान के राज्यपाल कौन थे? हुकम सिंह राजस्थान के राज्यपाल थे। पांचवें नंबर पर जगत नारायण को राजस्थान में राज्यपाल का कार्यवाहक पदभार दिया गया, अर्थात जगत नारायण राजस्थान के पहले कार्यकारी राज्यपाल थे जिन्हें acting governor of the Rajasthan state का कार्यभार दिया गया और ये 20 नवंबर 1970 से 23 दिसंबर 1970 तक राजस्थान के कार्यवाहक राज्यपाल थे। तो साथियों, अतिरिक्त चार्ज देना और कार्यवाहक अलग-अलग स्वरूप होते हैं। एडिशनल चार्ज देना और एक्टिंग कार्यवाहक राज्यपाल नियुक्त करना, दोनों में अंतर होता है, यह आप ध्यान रखेंगे। छठवें नंबर पर सरदार जोगेंद्र सिंह को राजस्थान का राज्यपाल बनाया गया और ये 1 नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर से 14 फरवरी 1977 तक राजस्थान के राज्यपाल रहे। इन्होंने राजस्थान के राज्यपाल के रूप में पूरा कार्यभार ग्रहण किया और ये राजस्थान के छठवें नंबर के और वैसे पांचवें नंबर के राज्यपाल बने। और इनके समय, जोगिंद्र सिंह के समय राजस्थान में जो पूरे भारतवर्ष में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई और इंदिरा गांधी के द्वारा 25 जून 1975 को राष्ट्रीय आपातकाल नेशनल इमरजेंसी आंतरिक अशांति के नाम पर घोषित किया गया। उस समय राजस्थान के राज्यपाल जोगिंदर सिंह थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। लेकिन इनके समय राष्ट्रीय शासन लागू नहीं हुआ था।
दूसरी बार राजस्थान में राष्ट्रीय शासन लागू हुआ तब राजस्थान के राज्यपाल 15 फरवरी 1977 से 11 मई 1977 तक एक्टिंग राज्यपाल थे और एक्टिंग राज्यपाल का नाम वेदपाल त्यागी था। तो वेदपाल त्यागी राजस्थान के दूसरे राज्यपाल थे या प्रथम कार्यवाहक राज्यपाल थे जिनके कार्यकाल में राजस्थान में दूसरी बार राष्ट्रीय शासन को लागू किया गया। इसके बाद रघुकुल तिलक तीसरे ऐसे राज्यपाल थे जिनके कार्यकाल में राष्ट्रपति शासन लागू किया गया। तो यहाँ पर रघुकुल तिलक के समय भी राष्ट्रपति शासन लागू रहा, यह आपको ध्यान रखना है। भैरव सिंह सरकार को बर्खास्त किया गया और तीसरी बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया। तो रघुकुल तिलक तीसरे राज्यपाल थे जिनके कार्यकाल में बार राजस्थान में राष्ट्रपति शासन लागू किया गया। इसके बाद राजस्थान के एक्टिंग राज्यपाल, तीसरे एक्टिंग राज्यपाल के डी शर्मा थे, जिनका कार्यकाल 8 अगस्त 1981 से 5 मार्च उन्नीस सौ बयासी तक कार्यकाल रहा है। राजस्थान के आगामी राज्यपाल जिनको दो बार राज्यपाल की पदभार की जिम्मेदारी दी गई, पहली बार 6 मार्च उन्नीस सौ बयासी से 4 जनवरी उन्नीस सौ पिचासी तक और दूसरी बार फिर 1 फरवरी उन्नीस सौ पिचासी से 3 नवंबर उन्नीस सौ पिचासी तक दो बार उनको कार्यभार प्रदान किया गया। ये आपको ध्यान रखना है। ओपी मेहरा जी। राजस्थान के आगामी राज्यपाल एक्टिंग चार्ज दिया गया और पी के बनर्जी ये 5 जनवरी उन्नीस सौ पिचासी से 31 जनवरी उन्नीस सौ पिचासी तक राजस्थान के राज्यपाल रहे हैं। देखिए 4 जनवरी उन्नीस सौ पिचासी तक ओपी मेहरा थे, फिर ये कार्यवाहक राज्यपाल बनाया गया पी के बनर्जी को 5 जनवरी से 31 जनवरी तक, और फिर 1 फरवरी उन्नीस सौ पिचासी को वापस किसे बनाया गया, ओपी मेहरा को 1 फरवरी से 3 नवंबर उन्नीस सौ पिचासी तक दूसरी बार कार्यभार दिया गया। और इसके बाद 3 नवंबर उन्नीस सौ पिचासी के बाद 4 नवंबर उन्नीस सौ पिचासी को डीबी डीपी गुप्ता जी को एक्टिंग राज्यपाल का कार्यभार दिया गया और वो 19 नवंबर उन्नीस सौ पिचासी तक राजस्थान के एक्टिंग गवर्नर रहे। इसके बाद राजस्थान के राज्यपाल का पदभार वसंत राव पाटिल के द्वारा संभाला गया। 20 नवंबर उन्नीस सौ पिचासी से 14 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तासी तक वसंत राव पाटिल वीपी पाटिल राजस्थान के राज्यपाल रहे। इसके बाद जे एस वर्मा को दो बार राजस्थान के राज्यपाल का कार्यभार दिया गया, एक्टिंग कार्यभार के रूप, कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में 15 नवंबर उन्नीस सौ सत्तासी से 19 फरवरी उन्नीस सौ और उसके जस्ट बाद वापस 3 फरवरी उन्नीस सौ नवासी से 19 फरवरी उन्नीस सौ नवासी तक एक्टिंग राज्यपाल का कार्यभार प्रदान किया गया। इसी तरह से नेक्स्ट राज्यपाल है सुखदेव प्रसाद, एस डी प्रसाद के नाम से भी इनको जाना जाता है। 20 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठासी से 2 फरवरी उन्नीस सौ नवासी तक इनको राज्यपाल का कार्यभार दिया गया। इनके बाद तुरंत प्रभाव से आप देखेंगे कि 3 फरवरी को वापस जे एस वर्मा को कार्यभार दिया गया 19 फरवरी तक, फिर 19 फरवरी के बाद वापस 20 फरवरी को सुखदेव प्रसाद को कार्यभार दिया गया है। ये आप ध्यान रखेंगे। सोलहवें नंबर पर मिलाप चंद जैन, ये सोलहवें राज्यपाल के रूप में इनको कार्यभार दिया गया और ये 3 फरवरी 1990 से 13 फरवरी 1990 तक राजस्थान के राज्यपाल रहे हैं। इसके बाद देवी प्रसाद चट्टोपाध्याय जो जिनको राज्यपाल बनाया गया और वे 14 फरवरी 1990 से 25 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे तक राज्यपाल के पदभार के रूप में इन्होंने कार्य किया है। इसके बाद स्वरूप सिंह को, जो कि गुजरात के Governor थे, उन्हें राजस्थान के राज्यपाल का एडिशनल चार्ज दिया गया। तो ये आपको साथियों ध्यान रखना है, राज्यपाल का अतिरिक्त चार्ज दिया गया। और जब अतिरिक्त चार्ज दिया जाता है तो जो मैंने कहा दो या दो से अधिक राज्यों के राज्यपाल के कर्तव्यों का भी निर्वहन कर सकता है और उस दौरान ऐसे जो पदभार भत्ते होंगे, वेतन होंगे, खर्चे होंगे, वो राष्ट्रपति के आदेशानुसार उन राज्यों में विभाजित किए जाते हैं। तो पहली बार राजस्थान में स्वरूप सिंह को अतिरिक्त कार्यभार दिया गया राजस्थान की Governor का, ये आपको ध्यान रखना है। तो पहले Governor जिन्हें राजस्थान राज्यपाल का अतिरिक्त चार्ज दिया गया वो स्वरूप सिंह थे और वो गुजरात के राज्यपाल थे उस समय। इसके बाद एम सी रेड्डी राजस्थान के राज्यपाल बने, जो 5 फरवरी उन्नीस सौ बानवे से 30 मई उन्नीस सौ तिरानवे तक राजस्थान के राज्यपाल रहे और ये चौथे राज्यपाल थे जिनके कार्यकाल में राजस्थान में चौथी बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया। तो एम सी रेड्डी के समय राष्ट्रपति शासन लागू किया, ये भी हमें ध्यान रखना है। एम चन्ना रेड्डी जिनका नाम है। इसके बाद राष्ट्रीय शासन लागू रहा और धानिक मंडल भी राज्यपाल बने और बलिराम भगत भी राज्यपाल बने। तो चौथा जो राष्ट्रीय शासन कार्यकाल था वो राष्ट्रीय शासन कार्यकाल के दौरान तीन राज्यपाल रहे, एम सी रेड्डी, धनकलाल मंडल और बलिराम भगत। ये भी आपको ध्यान रखना है चौथी बार राष्ट्रीय शासन लागू होने पर। धनिकलाल मंडल जो दूसरे राज्यपाल थे जिन्हें राजस्थान के राज्यपाल का एडिशनल चार्ज दिया गया और ये हरियाणा के राज्यपाल थे जिन्हें इकतीस मई उन्नीस सौ तिरानवे से उनतीस जून उन्नीस सौ तिरानवे तक चार्ज दिया गया।
बलीराम भगत राजस्थान के नेक्स्ट राज्यपाल बने, जो 30 जून उन्नीस सौ तिरानवे से 30 अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठानवे तक राजस्थान के राज्यपाल रहे हैं। इसके बाद साथियों आपको ध्यान रखना है, darbara singh को राजस्थान का राज्यपाल बनाया गया और राज्यपाल के पद पर रहते हुए darbara singh पहले व्यक्ति थे जिनकी मृत्यु होगी। डेट ऑफ डेथ यहाँ लिखी हुई है, मृत्यु की तारीख। तो इनका कार्यकाल 1 मई से 24 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे तक रहा और 24 मई की तारीख को darbara singh की प्राकृतिक मृत्यु हो गई। इसलिए darbara singh राजस्थान के राज्यपाल के पद पर रहते हुए मरने वाले पहले राज्यपाल थे darbara singh. इसके बाद राज्यपाल बनाया गया एन एल टिब्रवाल को, जो 25 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे से 15 जनवरी 1999 तक राजस्थान के कार्यवाहक राज्यपाल पद पर विराजमान रहे। साथियों, इसके बाद अंशु Mansingh राजस्थान के राज्यपाल बने और वे 16 जनवरी 1999 से 13 मई 2003 तक अशोक गहलोत के कार्यकाल में राजस्थान के राज्यपाल रहे। साथियों, दूसरे निर्मल चंद जैन राज्यपाल थे जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु होगी। तो यहाँ आपको डायग्राम में और इसमें व्याख्यान में डेट ऑफ डेथ मिलेगी, मृत्यु की तारीख। तो दूसरे नंबर पर तो क्रम भी कई बार पूछ लिया जाता है कि चार कौन से सही क्रम है जिनकी पद पर रहते हुए राजस्थान के राज्यपाल के रूप में मृत्यु हो गई। तो 14 मई 2003 से 22 सितंबर 2003 तक ये रहे और 22 सितंबर 2003 को इनकी मृत्यु हो गई। तो दूसरे व्यक्ति या दूसरे राज्यपाल थे जिनकी पद पर रहते हुए डेथ हो गई। इसके बाद गुजरात तीसरे व्यक्ति जिन्हें एडिशनल चार्ज दिया गया राजस्थान के राज्यपाल का, वो थे कैलाशपति मिश्रा। Governor of गुजरात को 22 सितंबर 2003 से 13 जनवरी 2004 तक इनकी मृत्यु होने के बाद एडिशनल चार्ज दिया गया कैलाशपति मिश्रा को। उसके बाद राजस्थान के राज्यपाल बने मदन लाल खुराना और मदन लाल खुराना 14 जनवरी से 1 नवंबर 2004 तक ही राजस्थान के राज्यपाल रहे। उसके बाद मदन लाल खुराना ने राज्यपाल के पद से त्याग पत्र दे दिया। तो राजस्थान के राज्यपाल के रूप में रिजाइन करने वाले पहले राज्यपाल कौन थे? Madan Lal Khurana was the first governor of Rajasthan state who have resign of his post as a governor. उन्होंने अपने Governor के पद के रूप में पहली बार रिजाइन किया, वो पहले राज्यपाल थे। इनके रिजाइन के कारण उत्तर प्रदेश के राज्यपाल टीवी राजेश्वर को राजस्थान के राज्यपाल का एडिशनल चार्ज दिया गया, अतिरिक्त कार्यभार प्रदान किया गया और ये कार्यभार 1 नवंबर उन 2004 से 8 नवंबर 2004 तक प्रदान किया गया, मात्र 7 दिनों के लिए।
इसके बाद 8 नवंबर को 23 जून 2007 तक प्रतिभा पाटिल राजस्थान के राज्यपाल बने और इसके बाद इनका भारत की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचन हो गया। इस कारण इन्होंने 23 जून 2007 को राजस्थान के राज्यपाल के पद से त्याग पत्र दे दिया निर्वाचन में भाग लेने के लिए। तो उन्होंने पद छोड़ दिया और रिजाइन देने के कारण जो एडिशनल चार्ज दिया गया, मृत्यु और रिजाइन दो कंडीशन में दिया जा रहा है, आप ध्यान रखेंगे। ए आर किदवई जो कि हरियाणा के राज्यपाल थे, उन्हें राजस्थान के राज्यपाल का भी एडिशनल चार्ज प्रदान किया गया और ये 23 जून 2007 से 6 सितंबर 2007 तक राजस्थान के अतिरिक्त कार्यभार का निर्वहन करने वाले राज्यपाल रहे हैं। इसके बाद शैलेंद्र कुमार सिंह जो 6 सितंबर 2007 से 1 दिसंबर 2009 तक राजस्थान के राज्यपाल रहे, एक्टिंग राज्यपाल रहे, ये भी आप ध्यान रखोगे। और 1 दिसंबर 2009 को इनकी मृत्यु हो गई। तो पद पर रहते हुए मरने वाले तीसरे व्यक्ति शैलेंद्र कुमार सिंह थे। साथ ही उसके बाद प्रभा राव जो हिमाचल प्रदेश की राज्यपाल थी, उन्हें राजस्थान का एडिशनल चार्ज दिया गया और उसके बाद उन्हें 25 जनवरी 2010 से 26 अप्रैल 2010 तक एक्टिंग चार्ज भी, एक्टिंग राज्यपाल बनाया गया और 26 अप्रैल 2010 को उनकी मृत्यु हो गई। तो साथियों, पद पर रहते हुए राज्यपाल के रूप में मरने वाली पहली महिला प्रभा राव थी, ये आपको ध्यान रखना है। पंजाब के गवर्नर शिवराज पाटिल को इस कारण से 28 अप्रैल को राजस्थान के राज्यपाल का अतिरिक्त चार्ज दिया गया, एडिशनल चार्ज दिया गया। इसके बाद राजस्थान के कार्यवाहक राज्यपाल के रूप में श्रीमती मार्गरेट अल्वा को अपॉइंट किया गया और ये 12 मई 2012 से 7 अगस्त 2014 तक राजस्थान की राज्यपाल रही। इसके बाद श्री राम नाईक जी को 8 अगस्त से 3 सितंबर 2014 तक एडिशनल चार्ज दिया गया राजस्थान के राज्यपाल का। इसके बाद श्रीमान कल्याण सिंह राजस्थान के राज्यपाल बने और कल्याण सिंह के बाद इस समय राजस्थान के राज्यपाल हैं श्रीमान कलराज मिश्र। 9 सितंबर 2019 से राजस्थान के राज्यपाल के पद पर कार्य निर्वहन कर रहे हैं। तो ये थे साथियों राजस्थान के राज्यपाल जिन्होंने 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास से वर्तमान तक राज प्रमुख के रूप में और राज्यपाल के रूप में पदों का निर्वहन किया है। आप सभी का मेरी तरफ से धन्यवाद। Thanks.